हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तू माई यूटूब चैनल, दोस्तों आज हम आप लोगों की बीच बहुती कम्माल का ब्लाग लेकर के आए हैं, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि दिपावली और छटपूजा आ रही है, ति उसी के उपलच में यहाँ पर हर प्रकार की काफी बेहत पुपसूरत, सुंदर-सुंदर, छोटी-छोटी मुर्थियों से लेकर बड़ी-बड़ी मुर्थियां यहाँ पर बनाई जा रही है, तो फ्रेंड्स, वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है, तो फ्रेंड्स, इस जगह का नाम है रानी की सराय, प्रेंड्स, यह आप लोकेशन देख सकते हैं, पहार का, जेस्ट रोड पर रही है, तो चलते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं, काफी इंट्रेस्टिंग मुर्थि बनाई गई है, यह आप देख सकते हैं, कई प्रकार की मुर्थियां यहाँ पर बनाई गई है, मुष्मी जी, काफी सारे मुर्थियां यहाँ पर बनाई गई हैं, आप देख सकते हैं, यह उपर नाग लगा हुआ है, काफी बेहत खुबसूरत लग रहा है यह मुर्थि, यह सरस्वती जी का है मुर्थि, काफी अच्छी तरीके से डेकोरेटिंग किया गया है, और काफी अच्छी तरीके से सजाया भी गया है, आप देख सकते हो, यह कमल बनाया गया है, काफी सुन्दर लग रहा है, और भी सारी मुर्थियां है, आप दो देख सकते हो, कितनी सुन्दर तरीके से बनाया गया है, तेखने में काफी सुन्दर लग रहा है, यहां पर एक बार आना तो बनता ही है, बहुत ही खुबसूरत मुर्थियां पनाई गए हैं यहां पर, कुछ सारी मुर्थियां यहां परबनाई गया है, आप देख सकते हैं कुछ धांचा तेयार किया गया है, जैब तक अबस्यान के बहुत ही सारी मुर्थियां यहां पर बनाई गई हैं जो काफी बिहद, फुबशूरत लग रहे हैं, आप देख सकते हैं पोरे और आस की लकडियों निट्टी से सारे मेटेरिल से मिल कर बनाया गया है यह आप देख सकते हैं लच्मी जी हैं सरस्वती जी हैं गडेश जी भी है और इनकी सावारियां भी बनाए गई है यह अर्ष लच्मी जी का सावारी है गडेश जी की सावारी है चूहा जो यहाँ पर बनाया गया है देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा और सरस्वती जी का जो सावारी है यह अधक है देख सकते हैं आपो और आप देख सकते हैं किकनी बड़ी-बड़ी मूर्थी हैं यहां पर बनाए गई हैं जो बेहत पुशुरत लग रही है यह आप दोग देख सकते हैं यह ठाचा तयार किया गया है गनेश जी का बस अभी पेंटिंग इस पर करेंगे अधी बढ़ियां तरीके से यहां पर ना कासी किया गया है डिजाइन देखिए आप लोग कितना अच्छे तरीके से बनाया गया है यह चेहरे का एक सांचा होता होगा जिसकी सहायता से लोग बनाते होंगे यह लच्मी जी को आप देख सकते हैं यह भी अभी प्रिपेर की जा चुकी है और इसकी अभी पेंटिंग किया जाएगा देख सकते हैं कितली बेहतरी तरीके से लगासी किया गया है और यह आप देख सकते हैं मूर्ती तीनुष साफ में है गनेश जी लच्मी जी और सरस्वती जी का जो काफी खुपसूरत है और उपर नाग बना हुआ है चलते हैं और भी है मूर्तियां बहुत सारी मूर्तियां है तो आगे चलते हैं दिखाते हैं आप लोगों को यह आप देख सकते हैं कितने सारी मूर्तियां है अपर बना है और ये मेटेरियल है मुर्तियों के जिससे सजाया जाता है तो यह दिस सारी सजावत की सारे सामान हिना पर जो काफी सुधनर लग रहे हैं देखने में आप देख सकते हैं मुर्तियों को यह आप मुर्ति देखी कितना खुबसूरत लग रहा है उबर संकजी बने हुए है नीचे लचपी जी गणेश जी और सस्वती जी का अटो है और यह मैटेरियल हैं और यह हम दूसरी ओर जा रहे हैं जहां पर मुर्तियां और भी बनाए गई हैं यह आप देख सकते हैं सकते हैं स्कती है मुर्प मोर्ति पितनी खूचय रही है कि ये आप देख सकते हैं काली जी का मोर्ति भूक नीचे सिंकण जी षी मोर्ति बनाऻ़ा गया है बांज़ पस राच्च सूपूब भी बनागय है और आप देख सकते हैं यह सारे मेटेरियल हैं जिससे पेंटिंग की जाती है आप मेटेरियल देख सकते हैं तरह तरह की केमिकल और देंटिंग है आप देख सकते हैं और तरह की मेटेगल यहां पर आप एलेबल हैं यह मूर्ती काफी बेहत खुबसूरत लग रही है आप यह मूर्ती देख सकते हैं फूल बनाया गया है उपर यहां पर आना तो एक बार बनता ही है वज़ा आ गया है यहां पर अलग अलग टकार की मूरियां देख कर काफी अच्छा लग रहा है यहां पर देखकर और यह आप देख सकते हैं मैटेरियल कुछ बाले हैं यहां पर लगाई जाएंगी यह बाल है मूर्तियों के यह अभी मूर्तियों को प्रिपेयर की जा रही है तो कुछ यह मैटेरियल है कि अञ्च्ड फूपिठोचर प्राजिवू का झाल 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 प्रेंट्स जो यहां पर मुटिक अलाकार है वो दिहार राजिव की छपरा जेले के लहने वाले हैं जो आंजल पर जेले में रहे कर आपके लिए आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे झाल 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 झाल